नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। दोस्तों, आज की जो अपडेट आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, Naval Dockyard के अप्रेंटिस की लेकर आया हूँ। आप लोग जानते हैं Naval Dockyard से अप्रेंटिस करने के क्या फ़ायदे हैं। अगर इससे रिलेटेड विभाग में नौकरी आती है तो आप लोगों को वहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिलती है, आप लोगों का ही वहाँ पर सिलेक्शन होता है, अन्य बच्चों को वहाँ पर सिलेक्ट नहीं किया जाता। तो इससे रिलेटेड जो भी डिपार्टमेंट्स हैं जो जुड़े हुए हैं, उन बच्चों को इस अप्रेंटिसशिप का बहुत बड़ा बेनिफिट मिलता है और बहुत बच्चे इस जगह से लास्ट निकली हुई अप्रेंटिस कर भी रहे हैं और जो अभी हाल ही में निकली थी उसके बारे में भी मैंने आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दे दी है। इसकी जानकारी आप लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे, सो मैं लेकर आ गया हूँ। फॉर्म इसका चालू हो चुका है, फॉर्म इसका ऑफलाइन है, किसी भी प्रकार का आप लोगों का पैसा नहीं लगना है। आप लोग जानते हैं Naval Dockyard आप लोगों का एग्ज़ाम लेता है, एग्ज़ाम के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैंने आप लोगों को हिंदी लैंग्वेज में पहले नंबर पे, इंग्लिश लैंग्वेज में दूसरे नंबर पे Naval Dockyard का प्रॉपर सिलेबस वाइज मटेरियल दे दिया है। आप अपनी लैंग्वेज के अकॉर्डिंग उसे जो है प्राप्त कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन से। यहाँ पर अगर आप सिलेक्ट होते हैं तो विशाखापट्टनम साइड पे ही आप लोगों का यहाँ पर सिलेक्शन होगा। आप लोग देख सकते हैं कौन सा एरिया है आप लोगों के लिए। S C V T, N C V T दोनों को मौका दिया है। ट्रेड की बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक Fitter वाले बच्चे, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में आपका रेडियो एंड टीवी वाला भी आ जाएगा, शीट मेटल वर्कर, उसके बाद कारपेंटर, उसके बाद diesel mechanic, pipe fitter, electrician, R N A C वाले बच्चे, Welder वाले बच्चे, Welder में गैस एंड इलेक्ट्रिक आप लोगों का चलेगा, Machinist आप लोगों का चलेगा, Painter जनरल हो गया, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक हो गया और आपका एम एम टी एम यानी जो आप लोगों का मैकेनिक मशीन टूल मेंटेनेंस होता है वो, और फाउंड्री में। तो ये जो है आप लोगों का यहाँ पर क्राइटेरिया है ट्रेड का। वैकेंसी का काउंट भी ठीक है, कोई बहुत कम नहीं है और बहुत ज़्यादा भी नहीं है। अप्रेंटिस वाले बच्चों के लिए इनफ काउंट है, दस बारह हज़ार नहीं है लेकिन तीन सौ के आसपास आप लोगों के लिए काउंट है। फॉर्म इसका ऑफलाइन है, प्रॉपर आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे कर लो, क्योंकि उसके बिना आप लोगों का काम नहीं हो पाएगा। आप लोगों को अपनी प्रोफाइल भी लगानी पड़ेगी जब आप रिलीवेंट डॉक्यूमेंट भेजेंगे। मैं इसका फॉर्म भी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, एक लिंक दूंगा, उसी में अटैच आपको डिटेल और फॉर्म आपको दिख जाएगा सबसे नीचे। जब आप जाओगे प्रिंट आउट निकलवाने तो खाली फॉर्म फॉर्म का प्रिंट निकलवा लेना, ताकि आप लोगों का ज़्यादा यहाँ पर जो भी फंड है वो खर्च ना हो। तो ये प्रॉपर एड्रेस है जहाँ पर आप लोगों को फॉर्म को पहुँचाना है नौ जनवरी दो हज़ार तेईस से पहले पहले। अब ऐसा नहीं है आप आठ या सात या छः जनवरी को पहुंचा रहे हैं, आपको थोड़ा समय पहले ही अपने फॉर्म को पहुंचाना पड़ेगा। पैसा लगना नहीं है, रजिस्टर्ड पोस्ट से पहुंचा दो, ईजिली आपका काम हो जाएगा। स्पीड पोस्ट से पहुंचाना है, स्पीड पोस्ट भी आपका काम करेगा। यहाँ पर आप लोगों का ये क्राइटेरिया दे रखा है, जो बच्चे टेंथ क्लास के हैं उनकी फिफ्टी परसेंट एग्रीगेट मार्क्स होना चाहिए। आईटीआई में आप लोगों का सिक्सटी फाइव परसेंट होना चाहिए, एनसीवीटी एससीवीटी कोई सी भी ट्रेड हो।
और कोविड का आप लोगों का सर्टिफिकेट होना चाहिए, पेंडेमिक के जो इंजेक्शन आप लोगों ने लगाए हैं उसका। एज दो मई 2019 shall be eligible for applying apprenticeship. आप ये मान के चलो कि यहाँ पर जो है दो मई 2009 से जिन बच्चों की एज स्टार्ट हो रही है वो बच्चे अप्लाई यहाँ पर जो है कर कैंडिडेट ऑन और बिफोर, ध्यान रखना ऑन और बिफोर शैल बी एलिजिबल, यानी इससे पहले पहले जिनका जन्म हुआ है इनको बोल रहे हैं वो जो है एलिजिबल होंगे अप्लाई करने के लिए। ठीक है, मैक्सिमम एज का क्राइटेरिया नहीं रखा, फिर भी आप 24 साल मैक्सिमम मान के चलो आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर जो आर्म फोर्स के पर्सनल है और जो एक्स सर्विसमैन है, ठीक है, इनके बच्चे हैं, इनको जो है यहाँ पर वैकेंसी इनके लिए थोड़ी सी रिजर्व रखी जाती है। ये आग के लिए और भी क्राइटेरिया सिलेक्शन प्रोसेस का, पहले आप लोगों को आपके टेंथ और आई टी के मार्क्स पे आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा सेवेंटी थर्टी के रेशो में। उसके बाद आप लोगों का यहाँ पर जो है और भी क्राइटेरिया है, फिर यहाँ पर जो क्राइटेरिया आप लोगों का दे रखा है, शॉर्ट लिस्ट के बाद रिटन एग्जाम होगा, ठीक है, रिटन एग्जामिनेशन जो भी ट्रेड का होगा वो 28 दिसंबर दे रखा है और रिजल्ट जो है आप लोगों का तीन मार्च तक आ जाएगा। Schedule of date of interview, इसमें इंटरव्यू भी होता है, मेडिकल भी होता है, तो आप जो है यहाँ पर शेड्यूल देख सकते हैं। ये टेंटेटिव नहीं है, ये फिक्स दे रखा है, अगर टेंटेटिव होता तो ये चीज़ जो है यहाँ पर मेंशन करते। आगे इन्होंने और भी इंफॉर्मेशन दे रखी है, जो जो डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को लगाने हैं, ध्यान रखना जो आप लोगों का अप्रेंटिसशिप की प्रोफाइल है वो ज़रूर लगा देना। ये जो एप्लीकेबल है, इफ़ एप्लीकेबल, अगर आप जनरल से अप्लाई कर रहे हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं पड़ती। पीडब्ल्यूडी से जो है तभी ज़रूरत पड़ेगी जब आप पीडब्ल्यूडी की कैटेगरी में आते हैं। एनसीसी सर्टिफिकेट है तो लगाओ, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है लगाओ, अदरवाइज़ कोई दिक्कत नहीं। एक्स सर्विसमैन की कैटेगरी के अंदर आते हैं, उनके बच्चे हैं, लगाओ, अदरवाइज़ कोई दिक्कत नहीं। Police verification certificate during joining candidate would be required to produce. अभी आप लोगों को पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट नहीं बनाना, इसकी ज़रूरत तब होती है जब आप लोगों की ज्वाइनिंग होगी। तो ये सारा प्रोसेस मैं आप लोगों को उस टाइम बता दूंगा जो बच्चे यहाँ पर शॉर्टलिस्ट करके सिलेक्ट हो जाएंगे। इसके लिए आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। किसी भी प्रकार की समस्या होती है, ये इनका ईमेल आईडी, ये कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है, आप इन पे कनेक्ट इनसे हो सकते हैं। बाकी ये इनका एक तरीके का फॉर्म है जो आपको फिल करके डिपार्टमेंट में जो गिवन एड्रेस मैंने आपको दिया है जो है यहाँ पर आप लोगों को भेजना पड़ेगा। हाँ, मैंने आप लोगों को ये बताया कि किसी भी प्रकार का पैसा आप लोगों को नहीं लगना है, लेकिन एक सेल्फ एड्रेस एम्प्टी एनवलप जो दस रुपये पोस्टल स्टैम्प का होता है वो आप लोगों को चिपकाना पड़ेगा। ना के बराबर फीस है, कोई दिक्कत नहीं है। और आप लोगों को part duly filled original hall ticket आप लोगों को जो है यहाँ पर फिल करके भेजना पड़ेगा। और ध्यान रखना है, एक जो है आप लोग खाली भी भेज देना, ठीक है, ताकि डिपार्टमेंट आप लोगों को यहाँ पर जो है वापस इस चीज़ को भेज सके। फॉर्म फिल करने में कोई दिक्कत आती है तो I am here to help you, चिंता मत कीजिए।
प्रिंट आउट आप लोगों को देखो लिखा भी हुआ है, अप्रेंटिसशिप प्रोफाइल का लगाना है और बाकी जो जो रिलीवेंट डॉक्यूमेंट है वो आपको लगाने पड़ेंगे। मैंने अपनी तरफ से सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दे दी है। इनकेस किसी भी प्रकार की समस्या आती है तो आप मुझे बताना। एज मैं फिर आपसे बता दूं, मैक्सिमम 24 साल तक आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। बाकी देखता हूँ अगर एज में कोई प्रॉपर बढ़ोतरी दिखती है तो बताऊंगा, यहाँ पर प्रॉपर मेंशन नहीं है। मैं कमेंट बॉक्स में आप लोगों को एक बार क्लियर कर दूंगा पिन करके, बाकी आप लोग देख लेना। और इसका रिटन एग्जाम होता है, रिटन एग्जाम के लिए मैंने तैयारी के लिए चीज़ें आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। हिंदी में पहले नंबर पे, इंग्लिश में दूसरे नंबर पे और तीसरे नंबर पे नोटिस आपको मिल जाएगा। साथ में टेलीग्राम पे भी आपको शेयर कर दूंगा ताकि इधर उधर आपको भटकना ना पड़े। बाकी धन्यवाद, keep in touch, description check कर लेना।